हाई आज हम फुदीन को सुखाना कैसे हैं तो कभी-कभी क्या होता है फुदीना अपने को अवेलेबल नहीं होता है तो उस तैन पे आप उसको यूज कर सकते हो जैसे चाय बनाने में या फिर वीडियानी में थोड़ा बहुत डालना हो और आजकल तो कोरोना के वज़े सब का काड़ा में डालने के लिए इवन सर्दी खासी के लिए कोई भी काड़ा बनाना हो तो भी अपन फुदीना का यूज कर सकते हैं इसलिए यह मैंने फुदीना लिया है उसकी मैंने सब लीव्स अलग कर दिया है यह सब पूरा लीव्स यह सब मैंने अलग कर दिया है नंडिय आपके पास यह अवेलेबल ना हो तो ऐसे जाली दार ऐसे टोपली भी ले सकते हो जिसमें टीश्यू रख दो आपको एसा टीश्यू रख के भी रख सकते हो और इसको पहले अपने इसमें लेते हैं बस ऐसे फुदीना हमने भर लिया है ओके इसको अब में कुछ करना नहीं है फ्रीज में रख दिना है वो भी 10-15 दिन के लिए ऐसे ओपन ही रखना है तो आप देखोगे के दिरे दिरे यह सब एकदम ड्राइब होने लगेगा और एक लास्ट में जो भी आपको उसको बहार न एक दिन के लिए उसको डीफ्रीज में रखो और जैसे उसको आप बहार निकाल तो थोड़ी दिर उसको धूप में रखना है एट लिस्ट वन अवर रखोगे तो भी चलेगा तो धूप दिखाने के बाद यह कुछ ऐसा लगेगा ऐसा देखो आप यह आवाज पेसे आप सम डफिशे तोड़ देना है तो असे क्या होगा अ कि साथ को खृच हो जाएगा हाथ को मिक्सी में भी कर सकते हो पर मिक्सी में करने की कोई जरूत नहीं इस से अच्छा हो जाता है ऐसा से माथ तुलसी का भी कर सकते हो और जो बेजिल्स लीव रिजाते है और चृएगान ओल इसे अपना ये फुदीना एकदम ड्राइ रेड़ी है अब मैं इसको क्या करणगी इसके ऐसे किश्यू में ले लूगी अब आप इसका देख सकते हो इस कैसा दिख रहा है ये देख सकते हो आप एकदम मस्ट ड्राइ हो जाता है और हाँ इसको अब आप पैक करके एक अच्छी टाइट वाली बॉटल लेना है और आपको काले-काले चे वह दिख रहे है ना वह आप निकाल सकती हो पर वह मुश्किन नहीं है कोई भी प्रॉब्लम नहीं है होगा तो भी और इसको एकदम आप टाइट ऐसी में एक एप लिए इसमें मैं ऐसा पर्विए की अच्छी अच्छ्ण इसमें मैं ऐसा पर्वुऊंगी अच्छी दिखे जूँक है इसमें ऐसा और ड्रेव दिना रेड़ी है यह आप देख सकते हों कि एक डम मस्त एक डब क्रशी हो गय है ज़रा भी मॉइस्टेर उसमें वहाँ पर यह ध्यान लखना घथ कि इसको फ्रीज में रखोंगें इसको जुआ रहने इसको तो बाहर कि अब है कभी मोश्टेर लब जाने गई उसे लगगो मेरी इपने साथ बिटनंस आख आगई ओक रहा सकते हो में आगई नहीं आगई इपको जाई ए डब शुरी को आगई या सुछाया रहा है